स्पीकर चुनाव पर बढ़ी रार, TDP अड़ी, मोदी को दे दी सीधी चेतावनी। TDP का स्पीकर बनना तय, एनडीए नहीं तो इंडिया के समर्थन से जीत तय। मोदी शाह फेल, अब राजनाथ ने संभाली नायडू को मनाने की कमान। लोकसभा स्पीकर का पद एनडीए में बगावत का कारण बनता दिखाई दे रहा है। bjp इसे किसी भी कीमत पर अपने पास रखने पर अड़ी है, तो दूसरी तरफ TDP ने भी इसे लेकर अपना रुख सख्त कर लिया है। Chandrababu Naidu एनडीए के पुराने फॉर्मूले पर जोर दे रहे हैं, तो bjp की तरफ से कहा जा रहा है कि अब देश की राजनीति बदल गई है, इसीलिए फॉर्मूला भी बदला जाना चाहिए। लोकसभा स्पीकर का पद अब एनडीए में टूट का कारण बनता दिखाई दे रहा है। Chandrababu Naidu की TDP ने स्पीकर पद पर समझौता करने से इनकार कर दिया है। उन्होंने साफ कर दिया है कि स्पीकर TDP का ही होगा। दरअसल नायडू पहले से ही केंद्रीय मंत्रिमंडल में TDP के मंत्रियों की संख्या कम रखने और उन्हें कम महत्व के मंत्रालय दिए जाने से नाराज हैं। नायडू ने केंद्र सरकार में दो कैबिनेट और दो राज्य मंत्री के पद मांगे थे, लेकिन उनकी पार्टी को एक कैबिनेट और एक राज्य मंत्री का पद मिला है, जबकि वित्त और शहरी विकास जैसे मंत्रालय भी उन्हें नहीं दिए गए हैं, जिसके बाद से नायडू की नाराजगी की खबरें लगातार सामने आ रही थी। और अब स्पीकर के चुनाव को लेकर नायडू के सख्त रुख ने पीएम मोदी के साथ पूरी bjp की नींद भी उड़ा दी है। नायडू को एनडीए और इंडिया दोनों ही तरफ से समर्थन मिल रहा है। इंडिया गठबंधन की तरफ से तो साफ कर दिया गया है कि अगर TDP अपना उम्मीदवार स्पीकर पद के लिए उतारती है तो इंडिया गठबंधन उसका समर्थन करेगा, नहीं तो इंडिया गठबंधन की तरफ से उम्मीदवार उतारा जा सकता है। एनडीए के अंदर भी TDP को समर्थन मिलता दिखाई दे रहा है। वैसे जेडीयू ने भी दावा किया है कि स्पीकर पद पर वो bjp उम्मीदवार का समर्थन करने को तैयार है, लेकिन TDP ने जिस तरह से अपने रुख को सख्त किया है उसके बाद जेडीयू भी पलटी मारता दिखाई दे रहा है। जेडीयू भी चाहता है कि ये पद एनडीए में bjp के सहयोगी दल के पाले में आए। वैसे जो नाराजगी bjp से TDP की है वही जेडीयू की भी है। उसे भी सांसदों की संख्या के हिसाब से ना तो मंत्री पद मिले हैं और ना ही भारी भरकम मंत्रालय दिए गए हैं। इस बीच नायडू को मनाने की कमान अब राजनाथ सिंह ने संभाल ली है, क्योंकि दावा किया जा रहा है कि अमित शाह और जेपी नड्डा दोनों ही नायडू को समझाने में नाकाम रहे हैं। अब राजनाथ सिंह ने इसकी कमान संभाल ली है। राजनाथ सिंह एनडीए गठबंधन में शामिल दलों के साथ लगातार मीटिंग कर रहे हैं, आम सहमति बनाने की कोशिश हो रही है, लेकिन TDP के स्पीकर पद पर अड़ने के चलते अब बात नहीं बन पा रही है। TDP को डिप्टी स्पीकर का पद भी ऑफर किया गया है, लेकिन नायडू स्पीकर पद से कम पर तैयार नहीं दिखाई दे रहे हैं। bjp और TDP के स्पीकर पद को लेकर अड़ने के चलते अब मोदी सरकार ही संकट में फंसती दिखाई दे रही है।
दरअसल TDP के पास 16 सांसद हैं और ये भी तय माना जा रहा है कि TDP जहां जाएगी वहीं उसकी सहयोगी पार्टी जनसेना भी जाएगी, जिसके दो सांसद हैं, यानी 18 सांसद एक साथ पाला बदलने की तैयारी में हैं। अगर नीतीश कुमार भी नायडू के साथ आ जाते हैं, जिसे लेकर कहा जा रहा है कि नीतीश इंडिया के संपर्क में हैं, तो अभी 30 सांसद एनडीए से अलग हो जाएंगे और Modi सरकार अल्पमत में आ जाएगी। अगर इन सांसदों का समर्थन इंडिया को मिलता है तो TDP का स्पीकर बनने के साथ ही केंद्र में इंडिया गठबंधन की सरकार भी बन जाएगी, क्योंकि इंडिया को लोकसभा में 234 सीटें मिली थी। बाद में तीन निर्दलीय विधायकों का समर्थन इंडिया को मिल गया। ऐसे में इंडिया के लिए बहुमत साबित करना मुश्किल नहीं होगा। फिलहाल सभी की नजरें स्पीकर पद के चुनाव पथ पर लगी हुई हैं। 26 जून को स्पीकर पद का चुनाव होगा और ये तय माना जा रहा है कि अगर TDP के आगे bjp नहीं झुकती है तो एनडीए टूट जाएगा और स्पीकर पद के साथ ही केंद्र की सरकार भी उसके हाथ से निकल जाएगी।